व्हाट्सएप की इस नई पॉलिसी ने तो बहुत सारे लोगों के दिलों में घबराहट पैदा कर दी है। जो रोमांटिक बातें करते हैं अपने गर्लफ्रेंड से, बॉयफ्रेंड से, ऐसे लोगों में खलबली मची हुई है कि कहीं उनकी रोमांटिक चैट को व्हाट्सएप फेसबुक के साथ शेयर ना कर दे और फेसबुक पर हमारी चैट को लोग देख ना लें। सच्ची में झूठ नहीं बोल रहा हूँ, बहुत सारे लोगों के दिल में इस बात को लेकर घबराहट होने लगी है कि कहीं उनकी पर्सनल चैट को व्हाट्सएप फेसबुक पर शेयर ना कर दे। मुझे कितने सारे लोगों ने ऐसे मैसेज किए कि भाई कल जो मैंने वीडियो डाला था उसके बाद मेरे पास बहुत सारे मैसेज आए, भाई हमारी पर्सनल चैट तो कहीं व्हाट्सएप शेयर नहीं कर देगा। लोगों के अंदर खलबली सी मची हुई है। तो आइए मैं आपको थोड़ी सी इस वीडियो में और अहम जानकारी देने की कोशिश करूंगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, कोई बात नहीं, आप लोग आखिर तक देख लेना, आराम से सुनना और समझना, क्योंकि बहुत सादी भाषा में, आम भाषा में आपके सामने कुछ और बातें व्हाट्सएप से जुड़ी हुई रखने वाला हूं। कल भी हमने आप लोगों को बताया था बहुत सारी बातें व्हाट्सएप की नई पॉलिसी के बारे में। जिन लोगों ने वीडियो नहीं देखा है आप डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ जाकर देख सकते हैं। कल की वीडियो में हमने आपको सिर्फ व्हाट्सएप की नई शर्तें बताई थी कि कौन-कौन सी उसने शर्तें लागू की हैं। उन शर्तों को अगर आप एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आपका व्हाट्सएप चलता रहेगा, अगर आप एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो 8 फरवरी के बाद आपका व्हाट्सएप बंद हो जाएगा, डिलीट कर दिया जाएगा। बहुत सारे लोगों ने कहा कि हमने जो नोटिफिकेशन हमारे पास आया था उसको एक्सेप्ट कर लिया है, तो क्या हमारी privacy अब व्हाट्सएप शेयर कर देगा? और बहुत सारे लोगों ने मुझसे अपना पर्सनल ओपिनियन पूछा कि भाई आपने जो है एग्री कर दिया है या फिर आप एग्री करेंगे और व्हाट्सएप को जारी रखेंगे या फिर WhatsApp Delete कर देंगे। तो देखिए, मैंने व्हाट्सएप की सारी शर्तें मान ली हैं और मैं व्हाट्सएप को चलाना जारी रखूंगा, क्योंकि व्हाट्सएप हमें कोई प्रॉब्लम देने वाला नहीं है। व्हाट्सएप ने जो शर्तें लागू की हैं उसमें कहा जा रहा है कि व्हाट्सएप आपकी privacy को फेसबुक के साथ शेयर करेगा, आपकी लोकेशन को फेसबुक के साथ शेयर करेगा और आपकी पूरी बैंक की डिटेल व्हाट्सएप अपने पास रखेगा और इसको वो फेसबुक के साथ शेयर करेगा। तो आइए एक एक पॉइंट को पकड़ते हैं और आपको एक एक पॉइंट का मतलब बताते हैं। सबसे पहले चीज कहा जा रहा है कि व्हाट्सएप आपकी चैट को फेसबुक के साथ शेयर करेगा। तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि व्हाट्सएप आपकी पर्सनल चैट को फेसबुक के साथ शेयर करके फेसबुक पर लोगों को दिखाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हाँ, ये जरूर है कि व्हाट्सएप आपकी चैट पढ़ेगा, आप जो भी किसी से बात करते हैं व्हाट्सएप उसको अब पढ़ सकेगा। और इन शर्तों को लागू करने के पीछे का खेल जो है वो है एड्स। एड्स के जरिए व्हाट्सएप पैसे कमाना चाहता है, जैसे गूगल एड्स के जरिए पैसे कमाता है, इसी तरीके से व्हाट्सएप भी आप लोगों को एड्स दिखाकर पैसे कमाना चाहता है। मिसाल के तौर पर आप अपने दोस्त से बात कर रहे हैं कि भाई मुझे बाइक चाहिए है, अब आपको चाहिए है बाइक, आप फेसबुक पर जाते हैं तो फेसबुक कुछ भी ऐड दिखा देता है, वहां पर फेसबुक कार के, मर्सिडीज के एड्स दिखा रहा है। आपको तो बाइक चाहिए है ना, तो आपको कार से क्या मतलब।
तो आप अपने दोस्त से बात करेंगे, मोबाइल पर चैट करेंगे, क्या अपने घर वाले से, अपने भाई से, पापा से, किसी से भी चैट करेंगे कि पापा मुझे बाइक चाहिए है, तो आपकी चैट को व्हाट्सएप पढ़ेगा। आप कहेंगे मुझे इस तरीके की बाइक चाहिए, चैट में आप बात करेंगे किसी से भी तो व्हाट्सएप आपकी चैट पढ़ेगा। उसके बाद उस चैट को व्हाट्सएप फेसबुक के साथ शेयर कर देगा कि इस बंदे को बाइक चाहिए है। आप फेसबुक पर जाएंगे तो आपको वहां पर बाइक के ऐड दिखना शुरू हो जाएंगे, तो फिर आप वहां पर एड्स देखने लगेंगे क्योंकि आपको उस वक्त बाइक की जरूरत है, तो आप एड्स देखने लगेंगे, जिससे फेसबुक को, व्हाट्सएप को फायदा होगा। आप अपने किसी दोस्त से बात करेंगे कि भाई मुझे चॉकलेट खाने का दिल कर रहा है, मुझे ये वाली चॉकलेट पसंद है, मुझे किटकैट पसंद है, मुझे डेयरी मिल्क पसंद है। इसी तरीके के जब चॉकलेट से रिलेटेड आप किसी से बात करेंगे व्हाट्सएप पर, तो व्हाट्सएप उस चैट को फेसबुक के साथ शेयर कर देगा और फेसबुक पर जब आप जाएंगे तो आपको चॉकलेट के ही एड्स दिखाई देंगे। यानी व्हाट्सएप के जरिए फेसबुक को इस बात का पता चल जाएगा आपकी चैट देखकर कि आपको इस वक्त चॉकलेट खाने का दिल कर रहा है, आपको चॉकलेट की नीड है, तो आपके सामने चॉकलेट के एड्स आना शुरू हो जाएंगे। जब आते रहेंगे आते रहेंगे आपके सामने चॉकलेट के एड्स, तो आपको लगेगा यार मेरा दिल तो कर रहा है, चलो मैं इसको मंगा लेता हूं। तो इस तरीके से व्हाट्सएप आपकी चैट को फेसबुक के साथ शेयर करेगा और फेसबुक आपको आपके मर्जी के मुताबिक आपके सामने एड्स दिखाएगा, जिससे व्हाट्सएप को फायदा होगा। ऐसा कुछ भी नहीं है कि व्हाट्सएप आपकी पर्सनल चैट को शेयर कर दे और लोग उसको पढ़ने लगे। सिर्फ अपना पैसा कमाने के लिए, एड्स आपको दिखाने के लिए व्हाट्सएप आपकी चैट को पढ़ेगा। दूसरा पॉइंट यह था कि व्हाट्सएप आपकी लोकेशन को भी ट्रैक करेगा। आप कहां जाते हैं, किसको भुगतान करते हैं, क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, इसकी खबर व्हाट्सएप को कैसे रहेगी और क्यों रखना चाहता है व्हाट्सएप इसकी खबर, वो भी आपको बताता हूं। मिसाल के तौर पर आप जाते हैं डोमिनोज, डोमिनोज में बैठकर आप पिज्जा खाते हैं, आप वहां पर भुगतान करते हैं, ऑनलाइन पेमेंट करते हैं, तो व्हाट्सएप को इस बात की जानकारी मिल जाएगी कि ये बंदा डोमिनोज गया है। उसके बाद आप कहीं अच्छे और रेस्टोरेंट में जाते हैं, किसी ब्रांडेड रेस्टोरेंट में, तो इस बात का भी व्हाट्सएप को पता चल जाएगा कि ये बंदा ब्रांडेड खाने खाता है, ब्रांडेड चीजें खाता है, तो यहां पर ज्यादा विजिट करता है ये बंदा। तो उसी तरीके के खाने के अच्छे अच्छे ब्रांडेड खाने के एड्स आपको फेसबुक पर दिखाई देने लगेंगे। फेसबुक आपको उन्हीं ब्रांडेड खानों के एड्स दिखाएगा जिसके आप शौकीन हैं, क्योंकि जब आप किसी बड़े-बड़े रेस्टोरेंट में जाएंगे तो व्हाट्सएप को लगेगा ये बंदा अमीर आदमी है, अच्छे-अच्छे खाने खाता है, तो आपकी उस लोकेशन को व्हाट्सएप फेसबुक पर शेयर कर देगा और फेसबुक आपके सामने उन्हीं ब्रांडेड खानों के एड्स दिखाएगा। जब एड्स दिखाएगा तो उसके पैसे मिलेंगे, यानी आपकी मर्जी के मुताबिक आपको एड्स दिखाए जाएंगे। जब आपकी मर्जी के मुताबिक एड्स आएंगे तो आप उन एड्स का भी इस्तेमाल करेंगे। अभी क्या होता है, फेसबुक आपके सामने कुछ भी एड्स दिखा देता है। आपको चाहिए है बाइक और फेसबुक दिखा रहा है आपको कार का एड, आपको चाहिए छोटा कैमरा और फेसबुक दिखा रहा है आपको बड़े कैमरे का एड, तो आप लोग तो छोटा कैमरा खरीदेंगे। तो इसी तरीके से आपके मन के मुताबिक आपकी चैट को पढ़कर आपके सामने ऐड दिखाए जाएंगे, आपकी लोकेशन को ट्रैक करके आपके सामने फेसबुक पर ऐड दिखाए जाएंगे। अब सबसे बड़ा पॉइंट यह आता है तीसरा, कि आपके बैंक अकाउंट को भी एक्सेस कर लेगा व्हाट्सएप। तो इसमें लोगों को लग रहा है कि हमारे खाते में जितने भी पैसे हैं, हमारे कितने अकाउंट हैं, कितने पैसे हैं, इसकी सारी जानकारी व्हाट्सएप के पास चली जाएगी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपके फोन में जैसे पेटीएम है, जैसे फोन पे है, जैसे गूगल पे है, तो पेटीएम, फोन पे, गूगल पे, इन ऐप से आपकी जो भी बैंक लिंक है तो इन ऐप्स को आपके उस बैंक की पूरी जानकारी होगी। ए टू जेड जानकारी इन ऐप्स के पास है आपकी। इसी तरीके से व्हाट्सएप पे, व्हाट्सएप पे भी आया है, जैसे गूगल पे, फोन पे है, ऐसे ही व्हाट्सएप पे है। व्हाट्सएप पे के जरिए आप किसी को पैसे भेजते हैं, व्हाट्सएप पे पर आप अपनी किसी बैंक को लिंक करते हैं तो उस पूरी बैंक की जानकारी व्हाट्सएप के पास होगी, जो बैंक आप व्हाट्सएप पे में लिंक करेंगे। इसके अलावा आपके कितने खाते हैं, आपके खातों में कितना पैसा है और खातों से आप कितना लेन देन करते हैं, इसकी कोई भी जानकारी व्हाट्सएप के पास नहीं होगी। सिर्फ इस चीज की जानकारी होगी, उस बैंक की जानकारी होगी जो बैंक आपने व्हाट्सएप पे से लिंक किया होगा। ये सारी बातें मैं आप लोगों को आज इसलिए बता रहा हूं क्योंकि व्हाट्सएप ने अपनी इन शर्तों को लेकर सफाई पेश की है। उसने कहा है कि हम आपको बताकर इन शर्तों को लागू करवा रहे हैं और इन शर्तों से आपको कोई भी नुकसान नहीं होने वाला है। मैंने आप लोगों को जो बातें बताई हैं वो अपने तरीके से समझाने की कोशिश की है। व्हाट्सएप इसी तरीके से एड्स दिखाकर आपकी privacy को व्हाट्सएप के साथ शेयर करके आपके सामने एड्स दिखाएगा और एड्स के जरिए व्हाट्सएप और फेसबुक पैसा कमाएंगे। इसके अलावा और कोई भी दिक्कत नहीं है। इन नई शर्तों को लागू करने के बाद व्हाट्सएप आपका कोई भी नुकसान नहीं करना चाहता है, बल्कि वो अपना फायदा करना चाहता है आपकी सारी इंफॉर्मेशन लेकर। तो ये सारा जो खेल है वो एड्स का है। एड्स के जरिए व्हाट्सएप और फेसबुक पैसा कमाना चाहते हैं, वो भी आपकी मर्जी के मुताबिक एड्स दिखाकर। तो अब अगर आपका दिल चाहता है व्हाट्सएप को रखना तो आप रखिए, और अगर नहीं चाहता है आपका दिल, आप अपनी privacy को शेयर नहीं करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप को डिलीट कर सकते हैं। अब यहां पर बहुत सारे लोगों ने कहा था कि हमने एग्री कर दिया है, अब हम क्या करें। तो अगर आपने एग्री कर दिया है और आप चलाना चाहते हैं व्हाट्सएप को तो आप चलाते रहें, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपने एग्री कर दिया है और आप चाहते हैं कि मैं व्हाट्सएप को नहीं चलाऊंगा, तो एग्री करने के बाद कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल कर दें, अपने मोबाइल से डिलीट कर दें, आपकी सारी जानकारी खत्म हो जाएगी, कोई भी जानकारी व्हाट्सएप के पास फिर नहीं जाएगी। अगर आप रखना चाहते हैं, एग्री कर दिया है तो आप बने रहें, कोई दिक्कत नहीं है, आपका अकाउंट डिलीट नहीं होगा। वैसे मैं तो व्हाट्सएप के साथ जुड़ा रहूंगा, मुझे तो कोई दिक्कत होने वाली नहीं है और ऐसी कोई खास इंफॉर्मेशन भी मेरी है नहीं, कोई पर्सनल जो व्हाट्सएप कहीं दिखाकर लीक कर देगा।